सूरज सर आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel Suraj Patel education में। दोस्तों Mumbai University ने एमकॉम पार्ट वन और MCom part two repeater student के लिए ATKT form निकाल दिया है, मतलब रिपीटर और ओल्ड स्टूडेंट के लिए जिन्होंने भी एग्जाम नहीं दिया था, जो भी एग्जाम में फेल थे, उन सभी स्टूडेंट के लिए फॉर्म आ गया है। आपको फॉर्म फिल करना है, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, बिकॉज इस वीडियो में आप सभी दोस्तों के लिए एक छोटा सा गिफ्ट है। वो गिफ्ट क्या है वो वीडियो के एंड में बताऊंगा, लेकिन एक क्लू दे देता हूं कि आप लोगों का फॉर्म मैं फिल करके दूंगा, लेकिन कैसे और किस तरीके से ये जानने के लिए आपको वीडियो को एंड तक देखना होगा विदाउट स्किप किए। यहाँ तक आप भी फॉर्म भर सकते हो, उसका क्या प्रोसेसर है मैंने खुद वीडियो बना चुका हूँ, तो वो भी वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो चालू करते हैं, लेकिन अगर आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज दोस्तों रिक्वेस्ट है कि चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को जरूर दबा दे, बिकॉज इसी तरीके से एजुकेशन के रिलेटेड वीडियो आपके मोबाइल तक हमेशा आते रहे। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि मैं Mumbai University के वेबसाइट पे हूँ और Mumbai University की तरफ से दिया हुआ ये नोटिस है। अब दोस्तों इस नोटिस में क्या है ये मैं आप लोगों को बता देता हूँ। ये नोटिस एमकॉम पार्ट वन स्टूडेंट के लिए है और एमकॉम पार्ट टू स्टूडेंट के लिए है, ठीक है। और कौन से स्टूडेंट के लिए, जो रिपीटर और ओल्ड स्टूडेंट है, मतलब जो फेल है स्टूडेंट जिनको केटीयूएटी लगी है, ये उन स्टूडेंट के बारे में बात कर रहे हैं। तो अगर कोई एमकॉम पार्ट वन का स्टूडेंट है, ठीक है, तो जो फॉर्म है आप सबमिट करना ऑनलाइन 10 से लेके 19 तारीख के बीच में, ठीक है। मतलब आज 10 तारीख है दोस्तों, आज से लेके 19 तारीख के बीच में आपको सबमिट करना है। अगर आप एक सब्जेक्ट में फेल हो तो दोस्तों 540 रुपया लगेगा, दो सब्जेक्ट में फेल हो तो 875 लगेगा, अगर तीन सब्जेक्ट में फेल हो तो दोस्तों आपको 1590 रुपीस लगेगा, ठीक है। तो इधर तीनों सब्जेक्ट का उन्होंने टोटल दे दिया है। अगर आप एमकॉम पार्ट टू के स्टूडेंट हो दोस्तों, ठीक है, अगर आप एमकॉम पार्ट टू के स्टूडेंट तो आपका भी चालू हो रहा है 10 तारीख से, ठीक है, 10 दिसंबर 2020 से लेके 19 दिसंबर 2020 तक। सेम जो एमकॉम पार्ट वन का चार्ज है वही एमकॉम पार्ट टू का भी है कि एक सब्जेक्ट का 540 लगेगा, टू सब्जेक्ट का 875, तीन सब्जेक्ट का 1590, प्लस आपको कन्वोकेशन चार्जेस भी लगेगा दोस्तों। ये याद रखना, जो एमकॉम पार्ट टू के होने के बाद आपको कन्वोकेशन सर्टिफिकेट प्रोवाइड करवाया जाता है तो उसका 250 लगेगा, टोटल आपका हो जाएगा 1840 रुपीज, ठीक है। अगर दोस्तों एमकॉम पार्ट टू के स्टूडेंट ने 19 दिसंबर तक का कोई भी एडमिशन नहीं लिया तो वैसे स्टूडेंट का एडमिशन 20 तारीख से लेके 29 तारीख तक होगा, लेकिन आपको लेट चार्जेस फी कर मतलब फी पे करना पड़ेगा। मतलब आप लेट एडमिशन ले रहे हो तो लेट चार्जेस फी आपको पेड करना पड़ेगा। तो उसके लिए दोस्तों आपका मतलब जो ऊपर आपका था 540 वो 640 हो जाएगा, जो 875 था वो 975 हो जाएगा, जो 1590 था वो 1690 हो जाएगा, मतलब हंड्रेड हंड्रेड रुपीज बढ़ जाएगा। आपके टोटल अमाउंट में भी इधर 1840 था, इधर 1940 हो जाएगा, मतलब हंड्रेड रुपीज बढ़ जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। Then दोस्तों इधर कुछ इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है कि अगर आपको जो भी ऑनलाइन फॉर्म सबमिट करना है उसके लिए आपको इधर लिंक दिया हुआ है, ठीक है दोस्तों, ये लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को दे दूंगा। और दोस्तों आप सभी एमकॉम पार्ट वन के स्टूडेंट को आपका आईडी, एमकॉम पार्ट टू के स्टूडेंट के लिए भी आईडी, ठीक है, आपको अब ओरिजिनल आईडी, फोटो और सिग्नेचर आपको अपलोड करना है, ये भी बात का आपको ध्यान रखना है और आपको फ्रेश रजिस्ट्रेशन करके ही करना है आपका। एंड दोस्तों आपको Mumbai University के द्वारा, ठीक है, आपका आपका पीडीएफ पीडीएफ जो लेने का रहेगा, आईडी कार्ड आईडी कार्ड, उसके लिए लिंक दिया हुआ है। आपको प्रॉपर आपके सब डॉक्यूमेंट सबमिट करना है, जो भी आप फेल पास के जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट हो, मार्कशीट हो, वो आप सबको अपलोड करना है। अब दोस्तों बात ये इंस्ट्रक्शन है दोस्तों, आप इधर देख सकते हो, ठीक है, मैं रीड करके पूरा नहीं बता रहा हूँ क्योंकि इतना खास नहीं है, जो हमेशा होता है वही सब है, ठीक है। पेमेंट भी आपका net banking, debit credit card से आप कर सकते हो, ठीक है, जो मैंने टीवाई वालों के लिए भी बता चुका हूँ। अब बात करते हैं कि दोस्तों आपको अगर फॉर्म फिल करना है तो कैसे करना है, और दूसरा कि मैंने बोला था एक आपके लिए छोटा सा गिफ्ट है। तो दोस्तों गिफ्ट ये है कि आपको ये जो रिपीटर स्टूडेंट का जो फॉर्म है, ओल्ड स्टूडेंट का जो फॉर्म है, ये मैं किसी एक स्टूडेंट का मैं खुद फिल करके देने वाला हूँ, ठीक है। ये मेरे तरफ से एक छोटा सा हेल्प और एक छोटा सा गिफ्ट है आप लोगों के लिए, जो भी मेरे यूट्यूब फैमिली है, जितने भी मेरे सब्सक्राइबर है। तो दोस्तों मैं मेरे सब्सक्राइबर है जो सब्सक्राइब करके रखे चैनल को, वैसे स्टूडेंट के मैं फिल करके दूंगा। लेकिन उसके लिए आपको दोस्तों इस वीडियो के कमेंट पे जाके आपको अपना नाम, मोबाइल नंबर और एक रीजन बताना है कि मैं आपका फॉर्म क्यों फिल करके दूं। जिसका भी मुझे अच्छा लगेगा, ठीक है, मैं उस पर्सन से कांटेक्ट करूंगा और उसका रिपीटर का ऑनलाइन फॉर्म मैं फिल करके फ्री में दे दूंगा, ठीक है दोस्तों। तो आपको कमेंट करना जरूरी है, आपका नाम, नंबर और आपका कोई भी रीजन कि सर मैं चाहता हूं कि मैं काम में बिजी, इसकी वजह से आप फिल करके जो भी आप बोलना चाहते हो वो बोल सकते हो। और हाँ, अगर आप खुद फील करना चाहते हो तो दोस्तों मैं उसका भी ट्रिक बता देता हूं आपको। नॉर्मल जाना है यूट्यूब पे और यूट्यूब पे जाके लिखना है how to fill ATKT form of Mumbai University, और इसको लिखते हुए आपको सर्च करना, या तो हम ये भी लिख सकते हैं कि Mumbai University ATKT form kese bhare, तब भी आपको मेरा वीडियो सेकंड पे आ जाएगा। यही वीडियो को आपको क्लिक करके पूरा स्टेप बाय स्टेप मैंने ये वीडियो को बनाया हुआ है, कुछ 18 मिनट की वीडियो है, हर एक चीज डिटेल में आपको पता चल जाएगा दोस्तों। ये उसका आपको देखना है कि आपको जो है, आपको देखो ये वाले पे नहीं जाना है, ठीक है। ये जो सेकंड है लिखा हुआ है how to fill ATKT form, उसी पे क्लिक करना है। इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को दे। तो I hope दोस्तों कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज आज चैनल को Subscribe करना ना भूलिए और अपने ज्यादा से ज्यादा दोस्तों में जरूर शेयर कीजिए। फिर से मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।